नमस्कार दोस्तों, genius science में आप सबका बहुत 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 स्वागत है। दोस्तों, आज के क्लास में हम बहुत ही इम्पॉर्टेंट और बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक चीज़ के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं, जो कि आप सभी बच्चों के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। म्हणजे बऱ्याच विद्यार्थ्यांसाठी प्रचंड महत्त्वाची आणि अतिशय महत्त्वाचा असणारा आजचा एक महत्त्वाचा मुद्दा म्हणजेच बारावीचा जो काही नीट म्हणजे नीट जे नीटसाठी नीट दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस के लिए जो क्वेश्चन पेपर आज हुआ है यानी कि 12 सितंबर को, उस क्वेश्चन पेपर के बारे में आज हम यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकॉन दबाओ और अपने दोस्तों को इसकी लिंक भी शेयर करें, क्योंकि आगे आने वाला हर एक वीडियो आप और आपके दोस्त भी देख सके। ओके दोस्तों, यानी कि एक जनरली हम एक आ, क्लास आठवीं से लेकर आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं ऐसे तीन चार साल यानी कि चार पाँच साल तक बच्चे बहुत सारी लगन से दिल लगाकर बहुत अच्छी तरह से मेहनत करते हैं, है ना। और वो जो मेहनत होती है तो सिर्फ एक बहुत सारे बच्चों का नीट एक टारगेट होता है, बहुत सारे बच्चों का जेई का टारगेट होता है, है ना। तो जिन जिन बच्चों का नीट का टारगेट था उन्हीं बच्चों के नीट की एग्ज़ाम आज फाइनल हो गई, कंप्लीट हो गई, है ना। बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होंगे कि क्वेश्चन पेपर दे यानी कि क्वेश्चन पेपर देने के लिए जब एग्जाम सेंटर की तरफ जा रहे होते हैं उस वक्त उनके दिमाग में बहुत सारा एक बहुत ही टेंशन रहता है, है ना। लेकिन जब वो टेंशन यानी कि एग्जाम हॉल में एंट्री करते हैं तो और भी टेंशन होता है। तो बहुत सारे बच्चों के हाथ में जब क्वेश्चन पेपर पड़ता है और जब क्वेश्चन पेपर को ओवरलुक करते हैं, है ना, और एक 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 करके जब वो क्वेश्चन पेपर सॉल्व करते हैं, है ना, सॉल्व करना शुरू करते हैं, तो धीरे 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 उनके दिमाग पर जो कुछ भी क्वेश्चन पेपर का जो प्रेशर होता है, जो एक टेंशन होता है, वो टेंशन धीरे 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 रिलीज होने लगता है, है ना। बहुत सारे बच्चों के बारे में ऐसा होता है और बहुत सारे बच्चों के बारे में ऐसा होता है कि जब क्वेश्चन पेपर धीरे धीरे वो पढ़ने लगते हैं तो वो पहला पेपर पहला क्वेश्चन पेपर क्वेश्चन देखते हैं तो थोड़ा टफ लगता है, उसके बाद आगे देखते हैं तो और भी टफ, और भी टफ, और भी टफ। जब वो सेंटर की तरफ जब वो हंसकर जाते हैं तब वो घर पे आते वक्त तो रोते रोते हुए आते हैं। लेकिन बहुत सारे बच्चों के बारे में ऐसे भी होता है कि वो एग्जाम का एक प्रेशर होता है उनके दिमाग पर, लेकिन जब वो एग्जाम हॉल में एंट्री करते हैं, सेंटर में एंट्री करते हैं, तो धीरे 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 उनके दिमाग पर जो कुछ भी क्वेश्चन पेपर का जो टेंशन होता है वो टेंशन धीरे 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 रिलीज होने लगता है।
क्योंकि जब वो क्वेश्चन पेपर पढ़ते हैं, क्वेश्चन पेपर एक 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 करके जब वो सॉल्व करते हैं तो धीरे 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 वो क्वेश्चन उनको सॉल्व करने को आते हैं, वो सॉल्व करते हैं। और जैसे जैसे क्वेश्चन पेपर उनको सॉल्व करने आता है, यानी कि हर एक क्वेश्चन जैसे जैसे वो धीरे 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 सॉल्व करता है, वैसे वैसे उनके दिमाग में ऊपर जो कुछ भी प्रेशर होता है वो प्रेशर धीरे धीरे रिलीज होने लगता है। शुरू में जो क्वेश्चन उनको बहुत टफ लगते थे वो क्वेश्चन वो बाद में इजी तरीके से उनको वो सॉल्व करते हैं, क्योंकि नीट पेपर सॉल्व करने का एक टेक्निक होता है, एक तरीका होता है, और उसी तरीके के साथ अगर वो चलते हैं, क्वेश्चन पेपर सॉल्व करते हैं, तो उनके दिमाग में एक बहुत अच्छी तरह से वो एक माइंड सेट होता है, है ना। और धीरे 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 वो पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर बहुत अच्छी तरह से सॉल्व करते हैं। ओके, तो बहुत सारे बच्चों के दिमाग में आज ऐसे होगा कि आज का क्वेश्चन पेपर कैसा था, किस तरह का था। तो मैं आपको एक थोड़ा सा फास्टली क्वेश्चन पेपर मैं आपको बताने वाला हूं, और क्वेश्चन पेपर बताने के बाद फाइनली ये नीट का क्वेश्चन पेपर कैसे सॉल्व करना चाहिए उसके मैं टिप्स भी आप, आपके लिए मैं देने वाला हूं। जो कि बच्चे इस साल तो बहुत सारे बच्चों ने एग्जाम दी है, है ना, इसमें से बहुत सारे बच्चे आ, उनका मेरिट भी अच्छा आएगा, उनका मेडिकल कॉलेजेस में एडमिशन भी होगा, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी बच्चे होंगे कि जो आज इस साल वो ट्वेल्थ की एग्जाम देने के लिए तैयारी कर रहे हैं, नीट जेई की तैयारी कर रहे हैं, यानी कि वो बच्चे 2022 को एग्जाम देने वाले हैं, 2022 को उनको एग्जाम देनी है। जैसे कि मैं आपको यहां बता रहा हूं, 2022 को उनको एग्जाम देनी है। आ, तो अभी से अगर आप अच्छी तरह से प्रिपरेशन करना शुरू करेंगे तो ये 2022 का क्वेश्चन पेपर जब आप आपके हाथ में पड़ेगा, है ना, तो वो आपको बहुत इजी जाएगा, है ना, बहुत इजी तरीके से आप उसको सॉल्व कर पाओगे। लेकिन उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो उसके लिए आपको पहले इस साल का क्वेश्चन पेपर कैसे था ये पहले आपको देखना पड़ेगा, और अगले साल आने वाला जो क्वेश्चन पेपर होगा ऐसे ही होगा, यही होगा ऐसा नहीं है, ऐसे ही होगा, ऐसे होगा, यही क्वेश्चन पेपर तो नहीं आएगा, इनमें से कुछ क्वेश्चन भी आ सकते हैं, एक दो एक दो क्वेश्चन भी आ सकते हैं बेटा, पॉसिबिलिटी होती है, क्योंकि इस साल ऐसे नहीं होता कि हर साल अलग क्वेश्चन और हर साल डिफरेंट क्वेश्चंस होते हैं, ऐसे नहीं है। बहुत सारे ऐसे भी क्वेश्चन होते हैं कि पिछले पिछले कुछ एग्जाम में वो आए हुए आए हुए रहते हैं। तो इसीलिए आज का अगर ये क्वेश्चन पेपर आप अच्छी तरह से देखोगे तो ये एक आपके दिमाग में एक एक आइडिया आएगी कि अगले साल आने वाला क्वेश्चन पेपर कैसे होगा। और एक क्वेश्चन पेपर पूरा होने के बाद, दिखाने के बाद मैं आगे आगे मैं पूरा आपको ये बताने वाला हूं कि ये क्वेश्चन पेपर किस तरह से सॉल्व करना चाहिए।
बहुत सारे बच्चों ने जो ट्रिक होती है, बहुत सारे टीचर ट्रिक देते हैं कि ये क्वेश्चन पेपर किस तरह से सॉल्व करना चाहिए था, है ना। बहुत सारे बच्चे सोचते हैं कि बहुत सारे बच्चों के बारे में ऐसे ही आता है कि जब क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने के बाद एग्जाम हॉल के बाहर आते हैं, जब गेट क्रॉस करके बाहर आते हैं तो बहुत हंसते हुए आते हैं, बहुत हंसते हैं, बहुत मुस्कुराते हैं और बच्चों को लगता है कि ये क्वेश्चन पेपर तो बहुत ईजी था, मैंने तो पूरे के पूरे क्वेश्चन सॉल्व किए हैं। लेकिन जैसे जैसे वो घर की तरफ जाते हैं, घर में बैठते हैं, एक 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 करके क्वेश्चन जब टैली करने लगता है तो उसने सॉल्व किया वाला आंसर और यानी कि उसने दिए वाला आंसर और उसके हाथ में जो कुछ भी आंसर की आ रही है, जो कुछ भी आंसर की होती है, जब वो दोनों को टैली करते हैं तो शुरू से देखते हैं, अरे मेरा ये तो क्वेश्चन गया, अरे मेरा वो तो क्वेश्चन गया, अरे मेरा ऐसे हुआ, ऐसे हुआ, ऐसे हुआ। बाद में वो बहुत डिसमिड होते हैं। इसलिए मैं सभी बच्चों को एक बात बताना चाहता हूं कि जिन जिन बच्चों ने ये क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया है, आंसर की दी, आंसर दे दिया है, यानी कि आंसर से यानी कि क्वेश्चन आज सॉल्व किया है और घर पे आके आराम से बैठे हुए हैं, उन बच्चों को मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि किसी तरह का टेंशन लेना नहीं है, एक परसेंट भी टेंशन लेना नहीं है, है ना। अगर इसमें कुछ क्वेश्चन मार्क्स, अगर इसमें कुछ कम भी मार्क्स आते हैं तो ऐसा मत समझना कि एक एमबीबीएस ही आपकी जिंदगी बदल डालता है, ऐसे नहीं है, है ना। एक एमबीबीएस ही है जो आपकी जिंदगी डेवलप करेगा, ऐसे नहीं। बहुत सारे डिफरेंट फील्ड्स है बेटा, बहुत सारे डिफरेंट फील्ड्स है कि जो आप खुद का करियर आप उसमें कर सकते हैं। तो उस करियर के बारे में भी बहुत सारे आ, मैं वीडियोस बहुत सारे मैंने ऑलरेडी अपलोड किए हैं और बाद में भी अपलोड करने वाला हूं। ओके, तो चलो देखते हैं हम आज का क्वेश्चन पेपर कैसे था, है ना, कैसे था, किस तरह से क्वेश्चन पेपर आज का हुआ है और किस तरह से लिया है, किस तरह से था और वो किस तरह से सॉल्व करना चाहिए था, उसके बारे में अभी यहां पर हम देखेंगे। ये देखो, इस तरह का ये क्वेश्चन पेपर होता है। मैं एक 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 करके यहां पर आपको जूम करके बताने वाला हूं। ये देखो, ये जूम करके मैं आपको बताने वाला हूं। ये देखो, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस होते हैं, इस तरह से इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस होते हैं बेटा। देखो अब यहां पर आप देख रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस है। Okay, answer sheet is inside the text booklet. Test booklet. When you are directed to open the test booklet, take out the answer sheet and fill in the particulars on office. Copy carefully with blue black ball pen only. Blue और ब्लैक बॉल पेन का इस्तेमाल करके ये आपको सॉल्व करना है। उसके बाद the test is of 3 hours duration and the test booklet contains 200 multiple choice questions. कितने? 200 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस है यहां पर। अक्सर ऑलवेज 180 क्वेश्चंस, क्वेश्चंस होते बेटा, नब्बे क्वेश्चंस होते हैं बायोलॉजी के, फोर्टी फाइव क्वेश्चंस होते हैं फिजिक्स के और फोर्टी फाइव क्वेश्चंस होते हैं केमिस्ट्री के। लेकिन इस क्वेश्चन पेपर में एक छोटा सा चेंज किया था। कैसे चेंज किया था? एक 20 क्वेश्चंस एक्स्ट्रा दिए थे और कुछ ऑप्शंस भी दिए थे, ये कोरोना की वजह से। ओके, थ्री आवर्स। ये देखो, ज्यादा ज्यादा हम यहाँ पर दिमाग नहीं लगाएंगे। देखो, विथ सिंगल करेक्ट आंसर है 200 question, physics, chemistry, biology, botany, biology के botany, zoology. 50 questions in each subject is divided into two sections. 50 questions, okay, A and B section. Okay, section A shall consist of 35 questions in each subject. Questions number first to 35, 51 to 85, 100 to 85, ऐसे कुछ इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर दिए थे बेटा। और जो कुछ भी बच्चों ने इंस्ट्रक्शंस पढ़े हैं, अगर पढ़े नहीं है तो ये इंस्ट्रक्शंस आप एक बार इसको पढ़ सकते हैं, इसका स्टडी कर सकते हैं। ओके, इस तरह से ये है देखो। ओके, तो ये जो क्वेश्चन पेपर मैं आपको दे रहा हूं, code for this booklet is zero four zero one zero two zero three zero four, ऐसा इसका कोड है बेटा। Make sure that code print on the original copy of answer sheet is the same as that on the test booklet. जो कुछ भी होता है टेस्ट बुकलेट वगैरह, दोनों के तरफ थोड़ा सा एक कंपेयर करके आपको देखना है। तो यहां पर क्या दिया था देखो, थोड़ा सा इंस्ट्रक्शंस आपको बताना जरूरी है। क्या है यहां पर? सेक्शन ए ए दिया, section B shall consist of fifteen, fifteen questions B में है। Questions in each subject, question number 36 to 50 हर एक सेक्शन में, 86 to 100, 136 to 150 and 186 to 200, ऐसे कुछ सेक्शंस दिए थे। In section B the candidate need to attempt any 10 questions, है ना। 15 में से किसने, शैल कंसिस्ट ऑफ 15, उसमें से 10 क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने थे। 10 questions out of 15 in each subject, हर एक सब्जेक्ट में। ओके, उसके बाद candidate are advised to read all 15 questions in each subject of section B. 15 का 15 क्वेश्चंस कंप्लीटली पढ़ने थे, है ना। और 15 क्वेश्चंस पढ़कर उसमें से 10 क्वेश्चंस आपको यहाँ पर रीड कर, यानी कि सॉल्व करने थे। 5 क्वेश्चंस आपको यहाँ पर ऑप्शन थे। Okay, each question carries 4 marks, each correct response candidate will get 4 marks, है ना। Each question carries 4 marks, correct answer को 4 marks, each incorrect response 1 mark will be deducted. अगर एक गलत हुआ तो एक माइनस होने वाला था। Okay, deducted from the total scores. The maximum marks are 720, 720 marks का है। ओके, फिलअप करना था, ब्लू और ब्लैक पेन से फिलअप करना था। ओके, इसके बाद आगे भी कुछ इंस्ट्रक्शंस है, ये इंस्ट्रक्शंस आप जरा स्क्रीनशॉट लेके भी आप यहां पर पढ़ सकते हैं बेटा। ओके, मैं यहां ओके, कुछ यहां पर जो लिंक है, सर तुम्ही आमची तयारी करून घ्याल का नीटची? यस यस बेटा, परफेक्ट तरीके से हम आपकी नीट का प्रिपरेशन मैं करने वाला हूं। आप टेंशन, किसी भी टेंशन, किसी बात का टेंशन मत लो। ओके, ये देखो आगे का, ये देखो इस तरह से है क्वेश्चन। ये question, the equivalent capacitance of the combination shown in figure is, इस तरह से क्वेश्चन है। ये देखो क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर तीन, क्वेश्चन नंबर चार, इस तरह से ये क्वेश्चन नंबर चार इधर है। उसके बाद ये देखें question number fifth, question number sixth, question number seventh, question number eighth, इस तरह से क्वेश्चन नंबर एट्थ है। ओके, उसके बाद आगे का देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, ये देखो बेटा क्वेश्चन नंबर नौ, a small block slides down on smooth inclined plane starting. Okay, इसके टोटल सॉल्यूशन में मैं आगे आपको देने वाला हूं बेटा। Okay, math match the column first and second, ये इस तरह से, ये कॉलम फर्स्ट है, कॉलम सेकंड है, इनको आपको मैच करना है। ओके, और ये मैच करने के बाद ए, ए का क्यू होगा, बी का पी, सी का आर वगैरह वगैरह, मैं डिटेल यहां पर नहीं बता रहा। ये कॉलम मैच है एन। ओके, ये kinetic theory of gases, gases से है बेटा, केटीजी से है। ओके, ये क्वेश्चन केटीजी से है। ये ऊपर वाला क्वेश्चन देखो, S N, the small block slide down the smooth incline plane starting the rest t equals to zero, S N distance travel by the block in interval of time, that's t equals to. Okay, उसके बाद ये आगे का क्वेश्चन, ये देखो polar molecules are the molecules, ये देखो इस तरह से ये क्वेश्चन है। ओके, क्वेश्चन नंबर इलेवन। उसके बाद ये देखें क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, स्टेटमेंट ए एंड स्टेटमेंट बी है, करेक्ट कौन सी है यहां पर आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद थर्टीन नंबर का क्वेश्चन, ये देखो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है ना, उसके बाद ये क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ये क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है। ओके, पूरा क्वेश्चन पेपर मैं आपको यहां पर बताने वाला हूं, पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर। ओके, और इसका सॉल्यूशन मैं आपको डिटेल कल के क्लास में पूरा का पूरा सॉल्यूशन मैं आपको देने वाला हूं। ओके, तो देखें ये रहा नेक्स्ट वन, दो सौ क्वेश्चंस के दो सौ के दो सौ क्वेश्चंस हम यहां पर देखेंगे। क्वेश्चन नंबर सत्रह, ये देखो इस तरह से, क्वेश्चन नंबर अठारह, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, क्वेश्चन नंबर बीस, ओके, उसके बाद ये क्वेश्चन नंबर इक्कीस, क्वेश्चन नंबर बाईस, ये क्वेश्चन नंबर तेईस। ये देखो आपको डायमेंशंस पूछे गए हैं बेटे यहां पर, डायमेंशंस। ओके, इस तरह से। उसके बाद आगे का नेक्स्ट क्वेश्चन है अट्ठाईस नंबर के बाद ये देखें तेईस नंबर का क्वेश्चन, सॉरी सत्रह नंबर, ये देखो ये तेईस नंबर, तेईस के बाद देखें, ये देखें चौबीस नंबर का क्वेश्चन, ये देखो इस तरह से क्वेश्चन होता है बेटा, पूरा का पूरा क्वेश्चन यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ। ये देखो इस तरह से क्वेश्चन है और इसमें से करेक्ट एबीसीडी कौन सा है आपको सेलेक्ट करना होता है। उसके बाद ये पच्चीस नंबर का क्वेश्चन देखें, ओके, ये पच्चीस नंबर का क्वेश्चन। इसके बाद ये छब्बीस नंबर, सत्ताईस फिजिक्स के है बेटा, ये फिजिक्स, ये अट्ठाईस नंबर। क्वेश्चन पेपर तो बहुत इजी था, बहुत इजी था बेटा question paper. And inductor, okay, electromagnetic induction से है, okay, drift velocity, electrical resistivity, relaxation period, current density, okay, ये क्वेश्चन नंबर थर्टी। ये क्वेश्चन नंबर डायपोल प्लस, ये इलेक्ट्रोस्टैटिक से है, इलेक्ट्रोस्टैटिक से ये क्वेश्चन है बेटा। उसके बाद ये अ पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, ये भी इलेक्ट्रोस्टैटिक से है, इलेक्ट्रोस्टैटिक चैप्टर से है। कॉन्वेक्स लेंस लाइट से है बेटा, ये एस्केप वेलोसिटी Gravitation चैप्टर से है, इलेवेंथ से। Okay, the capacitor C, okay, this one ID, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन से है, ईएमआई से है ये चैप्टर, ये क्वेश्चन। ओके, उसके बाद देखें ये for given circuit input digital signals, okay, semiconductor से है बेटा ये, okay, AND gate, NOR gate, N AND gate वगैरह ये गेट से है। ओके सर, आता मी इलेव्हन्थला आहे, मग आपले क्लास तुम्ही घेणार का नीटचे? येस बेटा, येस येस येस, स्नेहल कांबळे घेणार आहे बेटा। ओके, थर्टी सेवन वाला एक क्वेश्चन। त्यानंतर हा पहा पुढचा क्वेश्चन नंबर थर्टी एट। ओके, त्यानंतर हा question number thirty nine. Okay, the point object placed at a sixty centimeter from the convex lens of focal length thirty centimeter. If the plane mirror were put perpendicular to the principal axis of the lens at a distance of forty centimeter from it, the final image would be formed at a distance of. Final image कहां पर तैयार होगी? ओके, इसके बाद ये आगे का क्वेश्चन बेटा, ये देखें इस तरह से ये, ओके, ये है resistor R one R two electric circuit वगैरह। ओके, करंट इलेक्ट्रिसिटी से है बेटा ये, ओके, करंट इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर से है ये। L C R, okay, inductor capacitor and resistor, ये दोनों एक दूसरे को कनेक्ट किया है, तो ये आएगा बेटा रेजोनेंट सर्किट से वगैरह, ओके, इलेक्ट्रिक सर्किट से। उसके बाद ई एम आई के बाद का chapter, okay, a step down transformer electromagnetic induction से है, step up transformer and step down transformer. उसके बाद ये है देखो, Okay, question number 43, question number 44, ये देखो 45, क्वेश्चन नंबर 45। उसके बाद आगे का देखें क्वेश्चन नंबर 46, क्वेश्चन नंबर 46, क्वेश्चन नंबर 47, ओके। उसके बाद ये डॉट प्रोडक्ट वगैरह इन दी प्रोडक्ट, ये 11th का आता है फिजिक्स का 48 नंबर। उसके बाद ये 49 नंबर और ये रहा फोर्टी सॉरी 50 नंबर का ये क्वेश्चन। ओके, आंसर कल बताऊंगा मैं पूरे के पूरे आंसर इसके। उसके बाद ये सेक्शन ये किसका, केमिस्ट्री का, केमिस्ट्री सेक्शन ये है। तो इसका एक बार अब मैं आपको बता देता हूं। ये देखें, ये देखो बेटा सेक्शन बी मैं आपको बताना भूल गया। ओके, ये देखो ये 36 के आगे के सेक्शन बी है। सेक्शन बी से आपको 10 क्वेश्चन सॉल्व करने थे। ये फिजिक्स का सेक्शन ए पहले हुआ, ये सेक्शन बी है। ओके, उसके बाद आगे का जो है ये रहा केमिस्ट्री सेक्शन ए, ये केमिस्ट्री सेक्शन ये है। इसमें 51, 52, 53, ओके, इस तरह से स्ट्रक्चर वगैरह दिया जाता है। आगे ये इस तरह से रिएक्शन दी जाती है और यहाँ पर अटैचमेंट हो गए, ये बॉन्ड यहाँ का ब्रेक होता है बेटा, यहाँ का बॉन्ड ब्रेक होता है और बॉन्ड ब्रेक, ब्रेक होने के बाद यहाँ पर एक ब्रोमीन की अटैचमेंट होती है, यहाँ पर हाइड्रोजन और यहाँ पर ब्रोमीन। ओके, इस तरह से 53। आगे का क्वेश्चन है नेक्स्ट वन 54, ये देखो 54, ये 55, ओके, ये 56, ये 55, ओके, ये 58, 57, 58। उसके बाद देखिए ये 59, 60, 61, 62 और ये 63 है। ओके, केमिस्ट्री का है, केमिस्ट्री के क्वेश्चन सही है। उसके बाद देखेंगे हम आगे का नेक्स्ट वन, दिस इज 64, 65, 66, 67, 68, 69। और इसकी लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं। टोटल क्वेश्चन पेपर आप डाउनलोड कर सकते हैं बेटा। 70, 71, 72, ओके। देखो ये इस तरह से क्वेश्चन पेपर, ये केमिस्ट्री के बेटा, ये पूरा 72।
ओके, ये वाला क्वेश्चन पेपर 73, 74, 75, 76, 77, 78। ओके, अगले, अगला क्वेश्चन 79, 80 केमिस्ट्री के है ये पूरे। ओके, ये देखे 81, 82, 83, 84, 85 और ये सेक्शन बी है, केमिस्ट्री का सेक्शन बी। इसमें से 10 क्वेश्चन आपको सॉल्व करने थे, बहुत सारे बच्चों 10 क्वेश्चन सॉल्व करने थे, 15 क्वेश्चन है। 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, ओके, 98, 99, इसके बाद ये देखें 100। ये हो गए फिजिक्स और केमिस्ट्री के। अब आगे के क्वेश्चन है हमारे कौन से, बायोलॉजी के। बायोलॉजी का section A, section A and section B. Section A botany का है और सेक्शन, सेक्शन ए ये देखिए इस तरह से, ये बायोलॉजी बॉटनी का सेक्शन है, सेक्शन ए इसका। ये देखो 101, 102, 103, 100 क्वेश्चंस आएंगे बेटा इसमें बायोलॉजी में। तो 100 में से 50 बॉटनी के हैं। ये देखो 4, 5, 6, 7, इस तरह के क्वेश्चन से एक बार स्क्रीनशॉट लेकर भी आप पढ़ सकते हैं। ओके, ये इधर 110, 11, 12, 13, ओके 14 और ये 15 वाला। ये देखिए 16, 17, 18, 19, 20, 21। Okay, match list first and list second. Okay, ये 23, ये इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं, थोड़ा सा ध्यान देकर देखो, ध्यान से देखो। ओके, इस तरह से क्वेश्चन आते हैं। ओके, और इनको मैच करना होता है बेटा, मैच, करेक्ट पेयर मैच करनी पड़ती है यहाँ पर। ओके, ओके, मैच डेली अपने चैनल पर डेली मेगा क्विज होगा बेटा, डेली मेंटी क्विज होगा अपने चैनल पर, एक दिन फिजिक्स का, एक दिन केमिस्ट्री का, एक दिन बायोलॉजी का। ओके, नीट का फिजिक्स केमिस्ट्री बायो का क्विज होगा डेली, 24, 125, 126।
ये 127, 28, ये देखो 29, 30, 31, 32, 33, ओके, इस तरह से 34, 35, ये 10 क्वेश्चन है, 15 क्वेश्चन है यहाँ पर, इसमें से 10 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, है ना। 15 क्वेश्चन है, इसमें से 10 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। 85, इसमें से 10 बोले तो 45 होता है। ओके, 36, 37, 38, इस तरह से। ओके, मैच 39 वाला, ये देखो कॉलम, थोड़ा सा ये मैच वाले जो क्वेश्चंस होते हैं थोड़े से टफ रहते हैं, क्योंकि एक क्वेश्चन नहीं, यहाँ पर आपको जितने भी क्वेश्चन, चार चार क्वेश्चन की लिंक आपको यहाँ पर मैच करनी पड़ती है। अगर खाली एक सिंगल क्वेश्चन है, पढ़ लिया, काम खत्म, उसका अल्टरनेटिव एबीसीडी दे दिया। लेकिन यहाँ पर चार ऐसे क्वेश्चन होते हैं, ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करने में थोड़ा सा तकलीफ होती है, इस तरह से, है ना। ये देखो ये, ओके, उसके बाद 41, यस बेटा यस, अजिंक्य गवाडे यस, यातले आन्सर क्वेश्चन अँड आन्सर आपण पूर्णतः घेणार आहोत। ओके, 142 डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के बारे में है। ओके, त्यानंतर match list first and second 43, हे पहा इस, इस तरह से होते हैं ये क्वेश्चन, ये देखो यहाँ पर है, उसके बाद ये भी आता है। ओके, ये पूरा का पूरा सॉल्व करके दे दूंगा बेटा आपको, पूरा सॉल्व करने वाला हूं, डोंट वरी। अब आगे का क्वेश्चन नंबर 47, ये देखिए इस तरह से match list first and list second. Okay, यही क्वेश्चंस बच्चों को थोड़े से टफ गए होंगे। ओके, उसके बाद 48, 49, ओके, नेक्स्ट वन 50, इस सेक्शन यानी कि बॉटनी का सेक्शन कंप्लीट हो गया। अब जूलॉजी का है सेक्शन ये 51, 52, 53, ओके, 54, 55, ओके, उसके बाद नेक्स्ट 56, 56, 57, 58, 59, 60, 61, ओके, 62। ये देखो इस तरह से क्वेश्चन होते हैं, थोड़ा सा ध्यान देखिए, थोड़ा सा स्क्रीनशॉट भी लेकर आप, अ, पढ़ाई कर सकते हैं बेटा। 64, 65, 66, 67, 68, 6, 70, ये देखो मैच वाले, match list first and second इस तरह से होता है। Okay, Dobson unit used to measure thickness of, इस तरह से 73। उसके बाद with regard to insulin choose the correct option. C peptide is not present in mature insulin. The insulin produced by rDNA technology has C peptide. The proinsulin has C peptide. A peptide and B peptide, A peptide and B peptide of insulin are interconnected by disulfide bridges. Okay, correct है, A B C D वगैरह यहाँ पर। During 175, 176, 177. Okay, ये रहा इस तरह से क्वेश्चन पेपर। देखिए 78 मैच वाले है ना, ये जो match list first as list second, आपको लगता है ये क्वेश्चन इजी है लेकिन इजी नहीं होते, ये मैच करने के लिए ही टाइम जाता है आपका। ओके, ये A B C D A pairing perfect करनी पड़ती है और इधर से आंसर आपको चॉइस करना पड़ता है। आ, आपको जैसे बायोलॉजी इजी लगती है लेकिन इजी नहीं है। ओके, 179, 80, ओके, 181। और उसके बाद देखें which of the following R N A is not acquired for synthesis protein. Okay, R R N A, S I R N A, M R N A and T R N A. Okay, ये तो 10वीं को है बेटा। Which of the following organisms bear hollow and pneumatic long bones. 184, 185। अब सेक्शन बी है जूलॉजी का, इस तरह से ये देखो ये लिस्ट वाला, ये देखो 87, 88 इस तरह का है क्वेश्चन, 89, उसके बाद ये 890 है, 190। ओके, उसके बाद आगे का देखें 191, ओके, 192, 193। ये देखो मैच पेयर वाले ज़्यादा क्वेश्चंस है और वही आपकी ज़्यादा एनर्जी लेते हैं। ये देखें इधर मैच वाला ही। उसके बाद ये assertion and reason, assertion and reasoning की भी क्वेश्चंस है 196 इस तरह से। ओके, उसके बाद देखें during muscular contraction which of this 197, 98, 199 and 200। ये इस तरह का पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर आपको मैंने यहाँ पर बताया है और इसकी आंसर की वगैरह फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी, इसकी आंसर मी, मी आंसर की आपको कल के क्लास में मिलेगी बेटा। ओके, जल्दी बोलो अगर कौन-कौन बच्चे हैं जो अगले साल नीट की एग्जाम देने वाले हैं बेटा, यहाँ पर कमेंट करो, सर मी टोटल मार्क्स काउंट केले, माझे एकशे ऐंशी मार्क्स होत आहेत, माझा एम बी बी एसना नंबर लागेल का सर? अभिजीत अलापुरे। ओके, 180 को तो नहीं होगा बेटा। पीडीएफ सेंड करा, ओके, Telegram वर, ओके ओके बेटा करेंगे। ओके चलो, और कुछ है बेटा, डिफिकल्टी है इसमें? अगर आपको कुछ शंका है, कुछ डिफिकल्टी है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं बेटा। ओके चलो, चला आणखी काही डाऊट आहेत का तुमच्या? सर क्वेश्चन एकशे ऐंशी असतात ना? यस यस यस, एकशे ऐंशी नाही बेटा। ओके चला, पंचेचाळीस नऊ दोन्ही अठरा, ओके राईट, बरोबर आहे। एकशे ऐंशी क्वेश्चन असतात बेटा। ओके, आणखी एकशे ऐंशी क्वेश्चन्स, केमिस्ट्री पंचेचाळीस, फिजिक्स पंचेचाळीस आणि बायोलॉजी नव्वद क्वेश्चन्स रहते हैं, नाइन्टी क्वेश्चन्स। सर कितीला कट ऑफ येईल एम बी बी एसचा? बेटा यावर्षी पाचशेच्या वर समजायचो, पाचशे के अबव फाइव ट्वेंटी, फाइव ट्वेंटी फाइव, साढ़े पाँच सौ के आसपास इस साल का मेरिट पकड़ो, साढ़े पाँच सौ के आसपास इस साल का मेरिट आएगा फाइव फिफ्टी अबव, अबव फाइव फिफ्टी का मेरिट रहेगा बेटा इस साल का। टोटल वन सेवेंटी मार्क्स असतात। यस देखो मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, physics forty five questions, chemistry forty five questions and bio ninety questions बेटा। Okay, multiply by four, multiply by four, multiply by four marks, ये मार्क्स आते हैं, ये है क्वेश्चंस और ये रहेंगे चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये रहेंगे मार्क्स। ओके, one eighty, one eighty and this is the three sixty, अठारह एक अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, तो ऐसे कुल मिला के सेवन ट्वेंटी, तो सेवन ट्वेंटी में से फाइव फिफ्टी मेरिट आएगा, 550 के आसपास, आसपास 10-15 कम रहेंगे, 10-15 ज़्यादा, लेकिन 550 के नीचे ही आएगा। एम्स से कटअप सांगा है, एम्स से, एम्स का कटअप तो आगे रहेगा बेटा, 650 के आगे ही रहेगा, 650 के आगे ही रहेगा वो। ओके, टोटल 650 के आगे ही रहेगा इसका। अब बोलो बेटा, कुछ डाउट, कुछ डिफिकल्टीज है क्या? ओके, इसके बाद जल्दी ही हम अनअकैडमी पर क्लास लेने वाले हैं बेटा, अनअकैडमी के यूट्यूब चैनल पर, अनअकैडमी के यूट्यूब चैनल पर क्लास है बेटा, जल्दी आप उस क्लास को ज्वाइन करिए। ओके, कुछ डिफिकल्टीज है, कुछ प्रॉब्लम्स है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं बेटा। ओके, चलो, और कुछ डाउट है बेटा? और कुछ किसी का डाउट है क्या? If you may have any difficulty बेटा, you may have any difficulty please tell me. Telegram की लिंक आपको मैं यहां पर शेयर कर रहा हूं, Telegram चैनल की लिंक शेयर कर रहा हूं बेटा। Telegram चैनल को ज्वाइन करो, अक्सर वहां पर आपको लिंक मिलती रहेगी। Telegram चैनल की लिंक यहां पर दे रहा हूं, इसको क्लिक करके आप Telegram चैनल को ज्वाइन करो बेटा। सर तुमचा एमबीबीएस क्रॅक झाला होता का सर? ओके, मेरे वक्त माझ्या वेळी, ओके आपको बता देता हूं बेटा, जब मैं था उस वक्त ग्रुपिंग पे था, physics chemistry and biology grouping पे था। अ, उस वक्त एमबीबीएस 94 ग्रुपिंग को एंड हुआ था, 94 ग्रुपिंग था, 94, 94 वाले बच्चे लगे, अ, एमबीबीएस को ज्वाइन हो गए थे, लेकिन मेरा था 92, दो ग्रुपिंग से, दो मार्क्स से, यानी कि दो ग्रुपिंग से मेरी एमबीबीएस मेरे हाथ से गया है बेटा। ओके, खाली दो मार्क्स, ओके दो मार्क्स बोले तो 6 मार्क्स आते, 6 मार्क्स, पीसी, पीसीबी तीनों का ग्रुपिंग था उस वक्त, नीट नहीं थी मेरे, सीईटी भी नहीं थी और नीट भी नहीं थी, ग्रुपिंग पर नंबर लगता था एमबीबीएस को उस वक्त। फिजिक्स के मार्क्स, बोर्ड्स के फिजिक्स के मार्क्स, केमिस्ट्री के फि-, केमिस्ट्री के बोर्ड्स के मार्क्स और बायोलॉजी के बोर्ड्स के मार्क्स, इन तीनों का, तीनों का एवरेज लेकर एमबीबीएस को एडमिशन होता था उस वक्त। ओके, और कुछ शंका है क्या बेटा बोलो? If you have any difficulties You have any difficulty बेटा? ओके चलो, तो कल से हम नीट का क्विज होगा बेटा, नीट का डेली नीट का एक क्विज होगा, एक दिन फिजिक्स, एक दिन केमिस्ट्री, एक दिन बायोलॉजी, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी, ये कंटिन्यू मेंटी क्विज होगा अपने चैनल पर। ओके, इसमें कुछ शंका है बेटा? मेंटी क्विज का टाइम भी आपको दिया जाएगा, मेंटी क्विज का टाइम भी रहेगा एक, अ, तकरीबन एक तीन बजे के आसपास रहेगा बेटा, तीन बजे के आसपास मेंटी क्विज का टाइम रहेगा, डेली मेंटी क्विज होगा बेटा। रिपीट कर नाही तर आयुष कोर्सेस बघ। ओके सर, तुम्ही कोणत्या कॉलेजवर टीचिंग करता? ओके चलो, और कुछ शंका है क्या बेटा? बोलो। इफ यू यानी if you may have any difficulty. Okay तो चलो बेटा, मिलते हैं जल्दी हम अनअकैडमी के यूट्यूब चैनल पर, उसके लिंक मैं आपको यहाँ पर दे देता हूँ। चलो उसके लिंक आपको यहाँ पर शेयर करता हूँ बेटा। ओके, वो भी क्लास अभी हम इसके बाद एक दस मिनट में वो क्लास शुरू होने वाला है अपना। उसके लिंक आपको यहाँ पर शेयर कर रहा हूँ बेटा। अभी जो अपना अनअकैडमी पर क्लास होने वाला है उसकी लिंक आपको शेयर कर रहा हूँ, उसको भी ज्वाइन करो आप जल्दी से। इस पर यहाँ पर क्लिक करके आप क्लास को ज्वाइन करो बेटा। ओके चलो आज के लिए रुकते हैं बेटा, बाय बाय, थैंक यू, मिलेंगे हम कल के क्लास में। Okay bye bye, take care, thank you.